तो हमारा है परचेज कंसिडरेशन। परचेज कंसिडरेशन में एक नेट एसेट्स मेथड में हमने क्या सीखा था सर, सारे एसेट्स की मार्केट वैल्यू ले लीजिए और लेस कर दीजिए सारी की सारी लाइबिलिटी, तो हमारे पास ये आ जाएगा। इसके बाद हम नेट पेमेंट मेथड की बात करें तो नेट पेमेंट मेथड के अंदर हमें क्या करना है और इसमें एसेट्स जब लेंगे तो इन एसेट्स को कंसिडर नहीं करना, ये सीखा था। नेट पेमेंट मेथड बहुत आसान है सर, बहुत आसान कैसे कह सकते हैं, देखिए मैं इसको इरेज कर दूं, यहीं पे नेट पेमेंट मेथड बना दें ताकि सही रहेगा। नेट पेमेंट मेथड समझना, मैं समझना एक छोटा सा example, X Y Z limited है और एक मान लेते हैं शिक्षा धाम लिमिटेड है, और मैंने क्या करा, एक्स वाई जेड लिमिटेड को खरीदना है मुझे, मैंने डिसाइड किया है कि इस कंपनी को खरीद लेते हैं, और खरीदने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, बात किससे करने पड़ेंगे, इसके शेयर होल्डर फंड से बात करना होगा। यानी मैंने बोला भाई तेरा क्या एसेट्स है, व्हाटएवर तू समझ, तू इधर आ जा, share holder fund. Share holder fund के अंदर इसका रिजर्व एंड सरप्लस हो गया, इक्विटी शेयर हो गया, प्रेफरेंस शेयर हो गया। मैंने बोला कि भाई देख ऐसी बात है, मैं तेरी कंपनी को खरीदूंगा, क्योंकि मालिक तो यही है। मैंने कहा मैं तेरी कंपनी को खरीदने जा रहा हूं, और तेरी कंपनी को जब मैं खरीदने जा रहा हूं तो तू बता मैं जो दूंगा अगर तुझे पसंद आता है तो ले ले, अदरवाइज फिर मैं तेरी कंपनी को नहीं खरीदूंगा। इसने कहा सर मेरे एसेट्स हैं, मेरे लाइबिलिटी है, मेरे ये है, मेरे मैं वो सब मुझे नहीं पता, मेरे को तेरी कंपनी पसंद आई है और मैं तेरे को ये ये चीजें दे रहा हूं, मैं तेरे को दस लाख रुपए दे रहा हूं नगद, मैं अपनी कंपनी के मैं तुझे शेयर्स दे रहा हूं जिसकी कीमत बीस लाख बनती है, अपनी कंपनी के मैं प्रेफरेंस शेयर दे रहा हूं जिसकी कीमत तेरे बनता है दस लाख रुपए, और ये तीन पेमेंट मैं तुझे दे रहा हूं और टोटल तू लगा ले चालीस लाख रुपए तुझे मिल रहे हैं। अब तू जो मर्जी समझ, मेरी तरफ से तेरी कंपनी की औकात कितनी है, चालीस लाख, जो कि मैं देने के लिए रेडी हूं, अगर तू दे सकता है तो बता, नहीं दे सकता तो बात ही खत्म। यानी पहले वाले केस में हमें नेट एसेट्स वाले केस में इसके सारे एसेट्स लाइबिलिटी के बाद हमें सामने वाले कंपनी का वैल्यूएशन करना पड़ता था, सामने वाली कंपनी की एक औकात पता करनी थी कि कितने में उसे खरीदा जाएगा। लेकिन इस वाले में हम उसकी वैल्यूएशन नहीं करेंगे, एक अंदाजा ले लेंगे कि इस कंपनी में इतने में खरीद लेंगे। तो सेम मैंने कहा कि भाई तेरी कंपनी को खरीदा जाएगा इतने में, मैं पूरा पेमेंट या तो मैं बोल दूंगा भाई तेरी कंपनी को दो करोड़ में खरीद रहा हूं और उसके बदले ले इतने कैश, इतने इक्विटी, इतने प्रेफरेंस।
ठीक है ना। और सिर्फ किससे बातचीत चलेगी? और अगर मैंने कहा भाई तेरी कंपनी के अंदर डिबेंचर भी है ना, और उस डिबेंचर वाले को मैं अपनी कंपनी के डिबेंचर दे दूँगा, तो इसमें इसका क्या फायदा भाई? लाइबिलिटी वाले को तू लाइबिलिटी दे रहा है, तो जब तू मेरी कंपनी को खरीद रहा है तो उस सिचुएशन में सारी चीजें तो देना ही देना है तुझे, लाइबिलिटी वाले को लाइबिलिटी देना है, एसेट्स अब सारा तुम्हारा ही हो जाएगा। तो मैं इसको जो जो दूँगा, कुछ भी दे दूँ इन मालिक को, वो सारा का सारा जोड़ के परचेज कंसिडरेशन कैलकुलेट होगा। चाहे मैं उसको कैश दे दूँ, चाहे मैं उसको चेक दे दूँ, चाहे मैं उसको बीआर दे दूँ, चाहे मैं उसको प्रेफरेंस शेयर दे दूँ, चाहे मैं उसको इक्विटी शेयर दे दूँ, चाहे मैं उसको अपनी कंपनी के डिबेंचर्स दे दूँ फ्री में कि ले भाई डिबेंचर तेरे को बाद में पैसे मिल जाएँगे, कुछ भी दिया जा सकता है। तो अगर कुछ भी मैं इसको देने के लिए तैयार हूं, that is उन सभी का टोटल क्या होगा, परचेज कंसिडरेशन। तो पेमेंट मेथड कितना आसान है, उसके अंदर इतना ज्यादा झंझट नहीं है। पेमेंट मेथड में अगर देखा जाए ना, तो मैं क्या करूँगा, पेमेंट मेथड में, net payment method के अंदर मैं उसे कितना इक्विटी शेयर कैपिटल दे रहा हूँ, मैं उसे कितना प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे रहा हूँ, मैं उसे कितना कैश दे रहा हूँ, या मैं उसे कितना डिबेंचर दे रहा हूँ, यानी एनी काइंड ऑफ मैं कुछ भी उसे दूँगा, इन सभी को जोड़ दिया जाएगा। और जैसे ही इन सभी को जोड़ा जाएगा, उन सभी को जोड़ने के बाद हमारा ये क्या माना जाएगा सर, ये माना जाएगा हमारा परचेज कंसीडरेशन। मतलब देखो तो इसका ना एक पार्ट जो हम पहले निकाल के जो उसको देते थे ना इसके अंदर कि तेरे को ये दे देंगे ये दे देंगे, यहाँ डायरेक्टली ये हो जाता है। तो ये परचेज कंसिडरेशन माना जाता है। यहाँ पे कुछ चीजें सावधानी रखनी है जो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। अब मैंने कहा, अब मुझे जवाब दीजिएगा, चलिए आ जाते हैं, हम क्वेश्चन भी करेंगे और साथ के साथ फिर कॉन्सेप्ट भी करेंगे। मैंने क्या कहा, यही क्वेश्चन ये वाला कर लेंगे। मैंने कहा भैया एक्स है, भैया वाई है, भैया जेड लिमिटेड कंपनी है, इस कंपनी को एक्वायर किया और इसका शेयर होल्डर है और इसका डिबेंचर भी है। जब मैं इस कंपनी को खरीदूँगा, जब एसकेडी लिमिटेड इस कंपनी को खरीद लेगा, तो क्या मैं इस कंपनी के शेयर होल्डर को पेमेंट करने के बाद इसके सारे लाइबिलिटी पे मेरा अधिकार है और इसके सारे एसेट्स पे भी मेरा अधिकार है। इसका मेरा कहने का मतलब है कि इसके जितने भी लाइबिलिटी उसकी पेमेंट करने की जिम्मेदारी मेरी बन जाएगी और जितने भी एसेट्स है उसको बेचना या फिर अपने एसेट्स में मर्ज करने की जिम्मेदारी मेरी बन जाएगी। यही कहानी होगी। अब मैंने कहा कि भाई देख शेयर होल्डर, मैं तुझे क्या दूँगा, इक्विटी शेयर कैपिटल दूँगा, मैं तुझे क्या दूँगा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दूँगा, दस रुपए का ये दूँगा, बीस रुपए का ये दूँगा, तुझे कैश भी पाँच रुपए दिया जा, और उसके बाद तेरे जो डिबेंचर होल्डर है इसको मैं क्या करूँगा, सौ रुपए इसको मैं दे रहा हूँ। तो यहाँ पे बच्चे सोच लेते हैं कि सर पीसी क्या होगा, पीसी इसका बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस हो गया और सौ आप डिबेंचर वाले को भी दे रहे हो, तो आप ध्यान से सोचना जो मालिक को दिया जाएगा वो पीसी है, इसके लाइबिलिटी का जो पेमेंट कर रहे हैं वो पीसी का पार्ट नहीं है। अगर मैं इसे कहूँगा तेरे को मैं डिबेंचर भी दे रहा हूँ जिसके पेमेंट बाद में ली हो ना, तू पैसे वापस तो दूँगा रिडम्पशन के टाइम पे, मैं तेरे से डिबेंचर दे रहा हूँ, मान लेते हैं बीस रुपए का, मैं तुझे दे रहा हूँ, तो ये पचपन रुपए काउंट हो जाएगा।
अगर इसके मालिक को डिबेंचर दिया जा रहा है that is part of purchase consideration, लेकिन इसके डिबेंचर होल्डर को ही डिबेंचर देके डिस्चार्ज किया जा रहा है तो वो परचेज कंसिडरेशन का पार्ट नहीं माना जाएगा। समझ रहे हो बात आप? तो ये बिल्कुल बेसिक सा पॉइंट था। तो मेरे हिसाब से आप देखोगे कि नेट पेमेंट मेथड जो है, नेट पेमेंट मेथड जो है, तो ऐसे सिचुएशन में <coughs> नेट पेमेंट मेथड जो है, ऐसे सिचुएशन में नेट पेमेंट मेथड के अंदर हमारा बहुत आसान सवाल बन जाता है। और आपको इधर उधर की बातें बोलेगा, लेकिन आपको इस क्वेश्चन में से पिक क्या करना है कि भाई मालिक को तुम क्या दे रहे हो उसको ढूंढ के निकालना है। आपको बहुत सारी बातें कहेगा कि इसको दे दिया, उसको दे दिया, फलना दे दिया, ये दे दिया, लेकिन आपको ढूंढ के क्या निकालना है सवाल में से कि मालिक को क्या पेमेंट हो रहा है सामने वाले को, वो निकालना है। तो अगर हम मालिक की बात करें, जो सामने वाले का पेमेंट है वो निकालना है। अब ये आपके बुक के अंदर भी सवाल है और वैसे भी है, और मैं अभी बाद में डिस्कस करेंगे। Total assets, total net payment method के हिसाब से कहता है रजनीगंधा, रजनीगंधा लिमिटेड एक कंपनी है, एब्जॉर्ब बाय वसुंधरा लिमिटेड। इसका मतलब वसुंधरा लिमिटेड ने रजनीगंधा लिमिटेड को खरीद लिया, मिला लिया अपने में। The consideration being take over liability, consideration में इसने लाइबिलिटी टेक ओवर किया, तो करना ही पड़ेगा भाई लाइबिलिटी। जब तुम इस कंपनी को खरीदोगे तो इसके सारे लाइबिलिटी और एसेट्स की तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है। कहता है the payment cost of absorption a part of purchase consideration. कहता है जो पेमेंट कॉस्ट ऑफ एब्जॉर्प्शन यानी जो लिक्विडेशन का एक्सपेंस होता है, मैंने बताया था ना लास्ट क्लास के अंदर था रियलाइजेशन एक्सपेंस, तो वो बोला गया इसको पार्ट मान लीजिए परचेज कंसिडरेशन का, नॉट एक्सीडिंग बीस हजार, बीस हजार, जबकि एक्चुअल कितना हुआ था साहब सत्रह हजार, बीस हजार से ऊपर नहीं होना चाहिए, एक्चुअल सत्रह हजार। अगर इक्कीस होता तो बीस ही लेते और बीस से कम हो गया तो हम कम लेंगे, सीधी सी बात है, ठीक है। इसके बाद आगे देखा जाए, आगे कहता है the payment made to debenture, एक लाख रुपए डिबेंचर पेमेंट करेंगे टेन परसेंट प्रीमियम पे, नाइन परसेंट डिबेंचर इशू, जो उसके डिबेंचर्स है, the payment of the debentures एक लाख, एक लाख के जो उसके डिबेंचर होल्डर है उनको हम प्रीमियम पे nine percent debenture at par दे दिया जाएगा, ठीक है। यानी आप यहाँ से यहाँ तक बात देखेंगे तो कोई भी ऐसी बात नहीं बोली गई है कि उस कंपनी के मालिक को कुछ दिया जाए। तो ये यहाँ से यहाँ तक इतने ऊपर वाली पार्ट है वो इरेलीवेंट है मेरे लिए परचेज कंसिडरेशन निकालने। उसने बोला कि जो हम लिक्विडेशन का जो यानी एब्जॉर्प्शन का खर्चा होगा उसको ये करेंगे वो करेंगे, भाई उससे क्या लेना देना। तुम बोल रहे हो डिबेंचर को इतना पेमेंट करेंगे प्रीमियम डिस्काउंट, उससे क्या लेना देना। हमें तो इस क्वेश्चन में ढूंढना है कि भैया तू मालिक को कितने रुपए दे रहा है, उसको टोटल कर लेंगे, परचेज कंसिडरेशन हो जाएगा। अब आगे बात आई एंड द पेमेंट कहता है 16 पर शेयर इन कैश।
And allotted 14% preference share 10 rupees each, 6 equity share of 10 rupees each, fully paid every 4 share in Rajnigandha Limited, the nature of purchase. यहाँ पे मैंने बताया था एक नेचर ऑफ परचेज होता है, नेचर ऑफ मर्जर होता है, हम बाद में मेथड्स में सीखेंगे। तो अब पेमेंट की अगर बात करें, कहता है कि हम 16 रुपए पर शेयर पेड करेंगे। उसके लिए आपको क्या जानना होगा सर, इस कंपनी के अंदर पहले शेयर्स कितने हैं। तो कंपनी के अंदर शेयर्स कितने हैं, एक बार मैं इसको फिर से साफ कर दूं और आपको समझ में आ जाए। बताइए कंपनी में कितने शेयर्स है। कहता है consideration take over the liability, the payment absorption cost not exceeding payment of debenture holder. और यहां पे, यहां पे देखोगे ये लाइन, तो purchase consideration, purchase consideration sir, purchase consideration में देखा जाए तो number one, number one sir, number one क्या है? नंबर वन है कि आप उसको कैश में भी देने के लिए तैयार हो। सर कहां लिखा है ऐसी बात कैश? कहता है the payment 16 पर शेयर इन कैश। जितने भी भाई तेरे कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं, पहले तो मुझे पता करना पड़ेगा मैं तुझे खरीद रहा हूं, मान लेते हैं कि इसकी कंपनी का जो भी शेयर्स निकले, अभी मैं एग्जांपल अगर 100 शेयर है तो हर शेयर के बदले तुझे नगद भी पैसा दूंगा। पहली बात इसको देने की बात हो रही है। And allotment 14% preference share 10 rupees each, और हर शेयर के देखना क्या कहता है, एंड कहता है कि द पेमेंट, इसके अलावा कहता है एंड द पेमेंट 16 रुपए पर share and allotment 1 preference share of 10 rupees each and 6 equity share 10 rupees each, और 6 इक्विटी शेयर भी दिए जाएंगे आपको। 6 equity share 10 rupees each fully paid for every 4 share in Rajnigandha limited. यहां पे एक चीज मुझे क्वेश्चंस में मिसिंग है शायद, ए, आ, नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं इसके ना, मैं लिख देता हूं नंबर ऑफ शेयर्स, एक मिनट रुकिए, नंबर ऑफ शेयर्स मिसिंग हो गया है। 2 लाख है नंबर ऑफ शेयर्स, मैं बता देता हूं कितने हैं साहब, 2 लाख। इससे आप समझ जाइएगा भाई। सबसे पहले तेरे को क्या मिलेगा, तेरे को क्या देना है और क्या लेना है ये देख लीजिए। ठीक है सर, तुझे कैश दिया जाएगा भाई, 2 लाख शेयर है, क्वेश्चन में मिसिंग है, मैंने बाहर लिख दिया कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने हमारे 2 लाख है। ठीक है, ये आप मान लीजिए क्वेश्चंस के अंदर गिवन है, मिसिंग हो गया थोड़ा सा नेचर ऑफ परचेज के आगे। तो 2 लाख शेयर है और हर शेयर के बदले मैंने वचन दिया है कि कितना दूंगा, तो इसका मतलब सर अब दो लाख का है या दो लाख रुपए का है, एक ये भी कंसिडरेशन लेना है, दो लाख नंबर ही है, तो कितने देने पड़ेंगे? पहले एक तो ये, और प्रेफरेंस शेयर की बात करते हैं, कहता है कि and allotment one preference share ten rupees each, हम आपको एक प्रेफरेंस शेयर भी देंगे टेन रुपीज ईच का। तो सर दो लाख प्रेफरेंस शेयर मिल जाएंगे, ये प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने percent, fourteen, fourteen percent preference share मिल जाएगा दो लाख, और एक कितने का मिलेगा, दस लाख का, दैट इज आपका बीस लाख रुपए का। एक तो ये दूंगा, ध्यान देना। यानी ये बातचीत किससे चल रही है, इक्विटी शेयर से। बोल रहा है कि भाई इक्विटी शेयर वाले तो दो लाख है, क्योंकि यहाँ का शेयर होल्डर यही है हमारा। बोला तेरे को एक काम करते हैं, सोलह रुपये पर शेयर दे देते हैं और एक प्रेफरेंस शेयर दे देते हैं तुझे। बोला और, बोला और ऐसा करते हैं तेरे इक्विटी शेयर को हम ऐसा करते हैं, तेरे पास हर चार शेयर के बदले हम अपनी कंपनी के छह शेयर दे देते हैं। तो भैया हर चार शेयर के बदले, यानी इक्विटी शेयर की बात आई तो इसके पास इक्विटी शेयर कितने हैं, दो लाख। अगर मैं इसको डिवाइड चार से कर दूं तो कहता है कि हर चार शेयर के बदले आपको कितने दे दूंगा मैं, छह। जैसे मैं सपोज करो आपके पास दस रुपए है या दस यूनिट शेयर्स है, मैंने कहा हर दो के बदले एक नया शेयर दे दूंगा, तो आप कितने शेयर मिलेंगे, तो हर दो के बदले कितना दूंगा, एक। तो आप डिवाइड दो से कर दोगे और इंटू एक से कर दोगे तो आपको पता चल गया कि आपको कितने मिलेंगे, पांच। और वैसे भी मैंने बोला हर दो के बदले मैं एक दूंगा, तो आप जनरल कैलकुलेशन कर लो क्या बनता है हमारा, पांच शेयर ही बनता है। इसका मतलब जितने के बदले दिया जाएगा वो डिवाइड हो जाएगा और इंटू में जितना मिलेगा, ये आप फॉर्मूला, ये जनरल चीजें हैं हमारी, ठीक है ना। अब एक शेयर कितने का देने वाले हम आपको, दस रुपए का, दैट इज अगर हम कैलकुलेशन करें कितने आ गए, तीस लाख हो गया। अगर टोटलिंग करें हम तो बयासी लाख रुपए आपको दिए जाएंगे, दैट इज आपका माना जाएगा purchase consideration as per net payment method 82 lakh. ये सही बताया तीस लाख आपने, ये सही बताया आपने। एक मिनट, ये देखिए प्रेफरेंस शेयर कहता है, कहता है कि and allotment one preference share each and छह इक्विटी शेयर। ध्यान दीजिएगा यहां थोड़ा सा एक लाइन आपको रह गया हमसे पढ़ना, ध्यान दीजिए। कहता है अलॉटमेंट करेंगे हम प्रेफरेंस शेयर और छह इक्विटी शेयर देंगे, फुल्ली पेड वाला देंगे और हर चार शेयर के बदले, तो ये भी चार से डिवाइड हो जाएगा सर, हर चार शेयर के बदले, तो ये आ जाएगा हमारा पांच लाख और ये आ जाएगा कितने आ जाएँगे? एक, एक मिनट, सिक्सटी सड़सठ लाख। ये आ गया। दोबारा देख लीजिए क्या कहता है, लाइन आप पढ़ेंगे तो रनिंग में पढ़ना होगा कि भैया तुझे एक तो हम सोलह रुपए पर शेयर दे रहे हैं एंड अलॉटमेंट दे देंगे तेरे को प्रेफरेंस शेयर एंड छह इक्विटी शेयर फुल्ली पेड वाले फॉर एवरी फोर शेयर, यानी हर चार शेयर के बदले तेरे को एक प्रेफरेंस शेयर मिल जाएगा और हर चार शेयर के बदले तेरे को छह इक्विटी शेयर दे देंगे और दस रुपए एक वाला रहेगा तो दस से मल्टीप्लाई करके ये हमारा इस सामने। अब बच्चे कह रहे हैं सर डिबेंचर भी तो है। अब देखिए एक बार और पढ़ लें क्योंकि मैं जानता हूं कि इसमें समस्या आए, आएगी। अब डिबेंचर को पढ़ें, कहता है कि भाई purchase consideration take up payment of absorption, कहता है एब्जॉर्प्शन का खर्चा होगा। आप बताइए एब्जॉर्प्शन का खर्चा हो गया सत्रह हजार, क्या ये सत्रह हजार हमने बोला कि जो इसको दिया जाएगा वही परचेज कंसिडरेशन का पार्ट माना जाएगा। आप बोल रहे हो सर एब्जॉर्प्शन का खर्चा हो जाएगा तो क्या इसको दिया जाएगा ये? नहीं, तो ये तो परचेज कंसिडरेशन का पार्ट ही नहीं है। ठीक है, आगे कहता है, आगे क्या कहता है, द पेमेंट ऑफ डिबेंचर्स एक लाख, एक लाख रुपए का इस कंपनी के ऊपर डिबेंचर था, इसको हमने क्या करा कि दस परसेंट प्रीमियम पे पे करने का प्रॉमिस कर लिया, यानी हमने इसको बोला भाई दस हजार और दे देंगे डिबेंचर होल्डर, तेरे को एक लाख दस हजार दे देंगे। और मैंने इसको पेमेंट क्या करा, अपनी कंपनी के नौ परसेंट वाले डिबेंचर दे दिया। मैंने बोला भाई तेरे को दस परसेंट वाले डिबेंचर, तेरे को एक लाख दस हजार का ऐसा करते हैं, तेरे को अपनी कंपनी के नौ परसेंट वाले एक लाख दस हजार रुपए का डिबेंचर दे देते हैं। तो ये पेमेंट किसको करने की बात कर रहा है, शेयर होल्डर को होने की बात कर रहा है, जो उस कंपनी में पहले से डिबेंचर थे उसको करने की बात कर रहा है, जो पहले से डिबेंचर था उसको पेमेंट करने की बात की जा रही है। इसका मतलब सर ये तो हमारा पीसी का पार्ट ही नहीं है। पीसी का पार्ट का मतलब समझिए क्या होता है, जो उसके शेयर होल्डर को दिया जाएगा वही पीसी का पार्ट है। बाकी क्वेश्चन में इधर उधर की पेमेंट की बात करें तो वो परचेज कंसिडरेशन का पार्ट ही नहीं है। अभी और भी क्वेश्चन करेंगे इसका। दस रुपए ईच है तो मैंने दस से मल्टीप्लाई किया ना, ये रहा दस रुपए ईच है, दस से मल्टीप्लाई किया मैंने इक्विटी शेयर कैपिटल को। फॉर्मेट यही कैलकुलेशन है जनरल। ठीक है, एक सवाल और देख लेते हैं।
ये रहा आपके सामने एक सवाल और, और थोड़ा सा आपको मतलब समझ में आ जाएगा कि करना क्या है। ठीक है, चलिए। कहता है X limited agree take over the business of Y limited. अब इसको मैं समझा समझा के कर देता हूं। एक एक्स लिमिटेड है और इसने ठान रखा है कि मैं किसको खरीद लूंगा, यानी ये कंपनी बिकने वाली है और ये कंपनी खरीदने वाला है। तो net payment method में क्या होता है कि भाई ये कंपनी डिसाइड कर ले कि इस कंपनी को कितना पैसा देगा, यही होता है ना, ये कंपनी डिसाइड कर ले कि कितना पैसा देगा। भाई साहब ये कंपनी अगर डिसाइड कर ले कि कितना पैसा देगा तो इसका मतलब बहुत सीधी सीधी बात है, इसका मतलब बहुत सिंपल सी बात है, मैं कहूं तो इसके किसको देगा, शेयर होल्डर का। इसके किसको दिया जाएगा, तो सर सवाल बच्चे बोल रहे थे सर नहीं दिख रहा, अब दिख रहा है प्रॉपर, अब क्वेश्चन प्रॉपर दिख रहा है, बताइए क्वेश्चंस दिख रहा है या नहीं दिख रहा? अभी नहीं, अभी हुई है क्या क्लास? सर एक बार शॉर्ट में बता, अभी बता देंगे इस क्वेश्चन को करके, पिछले वाले क्वेश्चन को करके, दोनों को मिटा के, जब तक समझ में नहीं आएगा आगे बढ़ने का फायदा ही नहीं है, मैं जानता हूं। चलिए, यानी इस सवाल को अभी मैंने शुरू नहीं किया, सवाल के अंदर मेंशन क्या है साहब, सवाल के अंदर है कि एक वाई लिमिटेड कंपनी जो कि एक्स लिमिटेड कंपनी को खरीदने वाली है, तो इसका मतलब net payment method में जो इसके शेयर होल्डर को पेमेंट जाएगा वही परचेज कंसिडरेशन का पार्ट माना जाएगा। और ये कंपनी इधर उधर की बातें करते रहे, ये कंपनी बोलते रहे मैंने तेरे एसेट्स को ले लिया, मैंने तेरे लाइबिलिटी को पेड कर दिया, मैंने तेरे अब्जॉर्प्शन खर्चा दे दिया, उससे परचेज कंसिडरेशन का कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए सर इसमें क्या कहता है, कहता है ये X limited agree to take over the business of Y limited, ठीक है, the consideration being assumption that trade liabilities के इतने हैं, the payment of cost of liquidation ये है भाई, तो ये क्या इसको पेमेंट करने की बात कर रहा है या इधर उधर की बातें हैं? इधर उधर की बातें चल रही है। कहता है the redemption of B debenture, हम उसके डिबेंचर को पेमेंट करेंगे एट अ प्रीमियम पे पेमेंट करेंगे, डिस्चार्ज बाय ए, ए बोलता है ये नहीं होगा, basically discharge by the A X Y होगा, ये प्रीमियम डिस्चार्ज वाई होगा। चलिए छोड़िए इसका। अब ऊपर वाले सेंटेंस में देखिए और फिर आगे क्या कहता है, debenture 4 lakh at a premium by issue 10% debenture of X limited and the payment. यहां तक आप बात देखिए, पहले ये वाले सेंटेंस को पढ़िए, मैं एक बार फिर से पढ़ के दिखाता हूं, आराम आराम से पढ़ लेते हैं समझ समझ के। क्या कहता है, कहता है एक्स लिमिटेड एग्री करता है, इधर ध्यान दीजिए, एक्स लिमिटेड टेक ओवर कर रहा है वाई लिमिटेड को, एंड द कंसीडरेशन बीइंग, और जब उसे टेक ओवर करेगा तो क्या कंसीडरेशन मतलब क्या क्या देगा वो। कहता है अजम्पशन ले रहे हैं कि जो उसका लाइबिलिटी है उसके 5 लाख को दे देगा ये। Payment of cost of liquidation, liquidation मतलब जब कंपनी बंद हो रही होगी उसको 2000 रुपए की पेमेंट कर देगा, और ये रिडम्पशन कर लेगा बी डिबेंचर, एक बी डिबेंचर है 2 लाख का एट अ प्रीमियम पे। The discharge of A debenture, एक ए डिबेंचर भी है 4 लाख रुपए का एट अ प्रीमियम पे by issue 10% debenture in X limited. X limited कहता है भाई तेरी कंपनी का जो डिबेंचर होल्डर है, 2 डिबेंचर होल्डर मैंने पाए, एक ए और ए बी, इन दोनों डिबेंचर होल्डर को मैं अपनी कंपनी के डिबेंचर दे दूंगा, ठीक है। Limited the payment of 10 अब, लिमिटेड। अब इसके बाद यहां से छोड़ देते हैं बात, अभी तक जितना मैंने पढ़ लिया है ये मैं मार्क कर देता हूं। आप मुझे बताइए यहां तक की जो बातें कह रहा है इस सवाल में, क्या इसमें से कोई भी ऐसी बात कही गई है कि भाई तेरी कंपनी के मालिक को, वाई लिमिटेड के मालिक को कुछ मिलेगा? क्या यहां तक की बात में कुछ कहा गया है कि उसको कुछ मिलने वाला है? ऑब्वियस सी बात है नहीं। वो बात कर रहा है डिबेंचर होल्डर की पेमेंट की, वो बात कर रहा है एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग की, वो बात कर रहा है लाइबिलिटी की, जो अभी तक तो नहीं कहा गया। तो क्या अभी परचेज कंसिडरेशन का पार्ट स्टार्ट हुआ? नहीं हुआ सर। अब आगे देखते हैं क्या कहता है। कहता है and the payment 10 per share in cash, हम 10 रुपए पर शेयर कैश देंगे in exchange of 2 fully paid. हम जो पैसे देंगे ना आपको 10 रुपए, हर 2 शेयर के बदले आपको 10 रुपए शेयर फुल्ली पेड एंड 10 रुपए शेयर ऑफ एक्स लिमिटेड। कहने का मतलब है कि हम पेमेंट करेंगे 10 रुपए शेयर इन कैश, कैश तो पेमेंट कर देंगे, 10 रुपए पर शेयर है, यहां एक शेयर है। उसके बाद कहता है इन एक्सचेंज 2 फुल्ली पेड शेयर 10 रुपए वाले भी दे देंगे एक्स लिमिटेड के, यानी आपके दो इन एक्सचेंज ऑफ आपके शेयर जो बदले जाएंगे उसके बदले हम दो फुल्ली पेड दस रुपए वाला शेयर दे देंगे एट अ मार्केट प्राइस, जिसकी मार्केट प्राइस पंद्रह रुपए होगी, और share for every share Y limited, Y limited के हर एक शेयर के बदले मैं आपको दो शेयर देने जा रहा हूँ। यानी ये कह रहा है कि आपकी कंपनी में जो भी शेयर है हर शेयर के बदले मैं आपको दो शेयर दे दूँगा, और दोनों एक शेयर की वैल्यू कितनी होने वाली है, पंद्रह रुपए, और आपकी कंपनी हर शेयर के बदले मैं दस रुपए नगद दे दूँगा आपको, ये कह रहा है ये। आगे देखते हैं क्या कहते हैं। The share capital of the vendor limited, अब इसको ना हम वेंडर भी बोलते हैं, सेलर कंपनी जो बिकने वाले का वेंडर कंपनी का कितने हैं, बीस हजार शेयर है, पच्चीस रुपए ईच फुल्ली पेड अप, और उस कंपनी का शेयर कितना है हमारा, बीस हजार शेयर है और पच्चीस रुपए फुल्ली पेड अप है। तो चलिए सर, चलिए नंबर वन, नंबर वन बात, नंबर वन इक्विटी हम पहले कैश दे देते हैं, है ना। कहता है हम आपको कैश देंगे हर एक, तो कितने, कितने शेयर्स हैं, बीस हजार शेयर हर एक के बदले, मैं मिटा दूँ इसको ताकि साफ साफ दिखे, मैं शब्द ना हो। बीस हजार शेयर्स हैं और हर एक के बदले कितना वचन दे रहा हूँ, कह रहे हैं द पेमेंट टेन रुपीज, देखिए पर शेयर इन कैश, यहाँ तक की बात है, तो हर किसी के बदले टेन, यानी हम इसको कितने रुपए देने वाले हैं, दो लाख, है ना, बीस लाख या दो लाख, दो लाख कैश में दो मिल गया। अभी तो एक चीज दिया, पहले ये वाले पॉइंट को देखिए, किसी को डाउट है तो पूछिए, पहले ये वाले पॉइंट को देखिए, किसी को डाउट है तो पूछिए, मैंने एक पॉइंट कर दिया है। सर परचेस, बच्चों ने परचेस कंसिडरेशन निकाल भी दिया, चलिए कोई अच्छी बात है, बाकी जिन बच्चों को नहीं पता वो देखते हैं। इसमें देखिए जो कह रहा है ये, यहाँ तक क्लियर है। और दूसरी बात मैंने कहा भाई आपको हम क्या देंगे इन एक्सचेंज, एक्सचेंज मतलब आपकी कंपनी के शेयर्स के बदले हम दो शेयर दस रुपए वाले दे देंगे और उस शेयर्स का मार्केट प्राइस जो होगा वो पंद्रह रुपए होगा, यानी दो शेयर देंगे for every share of Y limited, आपकी कंपनी का एक शेयर के बदले हम दो शेयर दे देंगे। तो दूसरा पॉइंट भाई साहब इक्विटी शेयर कैपिटल, ये कह रहा है कि आपके पास बीस हजार शेयर है, उसके बदले हम कितने शेयर दे देंगे, दो रुपए, दो शेयर दे देंगे। तो नंबर ऑफ शेयर्स हो गया। अब शेयर्स का फेस वैल्यू दस है और मार्केट वैल्यू क्या है हमारा, पंद्रह है। शेयर का फेस वैल्यू दस है और मार्केट वैल्यू क्या है हमारा, पंद्रह है। अगर शेयर्स की फेस वैल्यू हम दस की बात करें, मार्केट वैल्यू पंद्रह, तो अगर मैं पंद्रह की बात करूँ तो अब मान लो एक पल के लिए इसको हम शेयर ना देके हम इस शेयर को बेच के इसको पैसे दे दे तो पंद्रह के हिसाब से तो मिलेगा। तो एग्जैक्ट वैल्यू देखा जाए तो हमें इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सर किससे, मार्केट वैल्यू, क्योंकि मैंने कहा था हर चीज यहाँ पे जब सामने वाली कंपनी को पेड करते हैं तो अकॉर्डिंग टू किसके करते हैं हम, मार्केट वैल्यू। तो मार्केट वैल्यू के हिसाब से देखा जाए तो चार पंद्रह कितने हो गए, और कुछ देने का प्रॉमिस किया था, बोला था मेरी कंपनी का आपका पच्चीस रुपए फुल्ली पेड। कहता है कि vendor company consist, vendor company के खुद के शेयर जो थे दो लाख थे और पच्चीस रुपए के थे। भाई तुम्हारे नंबर ऑफ शेयर्स दो लाख के थे और वो हजार रुपए का एक शेयर हो, चाहे सौ रुपए का हो, चाहे पच्चीस, हमें क्या लेना देना, हम तो आपको कंसिडरेशन आपके नंबर ऑफ शेयर्स के दे रहे हैं। तो क्या इस पच्चीस रुपए का कोई वैल्यू रह जाएगा? जवाब है नहीं रह जाएगा। तो यहाँ पे छह और दो आठ लाख रुपए, कुछ बच्चों ने जवाब भी दे दिया था, ये क्या माना जाएगा साहब? परचेज कंसिडरेशन। देखिए कोई डाउट, आठ लाख रुपए परचेज कंसिडरेशन। फिर से देख ले एक बार, ठीक है। चलिए सर एक बार इस सवाल को फिर से करेंगे, जब तक आपको एकदम समझ में नहीं आया था कि चल क्या रहा है ये चक्कर यहाँ पे। मैंने कहा मैं दोबारा कर दूँगा बेटा, मैं एक बार फटाफट से पढ़ लेता हूँ, अब जल्दी पढ़ दूँगा थोड़ा, फिर दोबारा कर रहा हूँ। हमारा चल रहा है सर net payment method, और net payment method के अंदर खास बात क्या है कि हम क्या करते हैं net payment method में कि कितने पेमेंट दे रहे हैं शेयर होल्डर को वो ढूंढते हैं हम इसके अंदर जो हमें इंफॉर्मेशन है। तो कहना है सर कि कंपनी ने खरीद लिया, ठीक है भाई, इसके अंदर एक पॉइंट मिसिंग था कि नंबर ऑफ शेयर्स जो था, नंबर ऑफ शेयर्स जो कंपनी बिक रहा है उसका है नंबर ऑफ शेयर्स दो लाख शेयर, दो लाख ही बताया था ना, दो लाख शेयर। अब आगे कहता है क्वेश्चन में कि हम पेमेंट कॉस्ट ऑफ एब्जॉर्प्शन कह रहा है कि बोल रहा है भैया जो खर्चा हुआ है वो एक्चुअल बीस सत्रह, तो ये सर ऐसा नहीं है कि इसका अकाउंटिंग एंट्री नहीं होगा, अकाउंटिंग एंट्री तब होगा जब बुक्स ऑफ बायर और बुक्स ऑफ सेलर करेंगे, अभी तो पीसी में इसका कोई रोल नहीं है। कहता है इसके डिबेंचर होल्डर को हमने पेमेंट कर दिया भाई साहब, इससे भी कोई लेना देना नहीं। अब कहता है द पेमेंट सोलह रुपए पर शेयर इन कैश, तो भैया कैश देने की बात आ गई तो अलर्ट हो जाइए। सोलह रुपए कहता है देंगे हर शेयर के बदले, तो इसके पास शेयर दो लाख है, that is इसका कैश दिया गया बत्तीस लाख। आगे क्या कहता है सवाल में, आगे कहता है हम प्रेफरेंस शेयर भी देंगे उसको दस रुपए वाला और छह इक्विटी शेयर भी देंगे हर चार शेयर के बदले। तो यानी सर अगर हम बात करें चौदह परसेंट इसको प्रेफरेंस शेयर कैपिटल मिलेगा और हर चार के बदले तो दो लाख डिवाइडेड बाई चार ये नंबर निकल गया कितने मिलने वाला है, और एक शेयर रहेगा कितना दस रुपए का, तो इसका मतलब ये कितना आ गया हमारा पांच लाख आ गया। और जो हम आपको इक्विटी शेयर कैपिटल देंगे वो दो लाख शेयर और हर चार के बदले हम पता है कितना दे देंगे, छह दे देंगे। इसको दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या आ गया था हमारा तीस लाख। ऐसे करके हमारा ये परचेज कंसिडरेशन कितने का बन गया, सड़सठ लाख रुपए का। इसके बाद इस वाले सवाल को भी अगर मैं दोबारा लेके चलूं तो वेरी सिंपल क्वेश्चंस है। क्वेश्चंस के अंदर क्या कहता है, क्वेश्चन में कहता है सर हमने एग्री किया कि इस कंपनी को खरीदेंगे और कंसीडरेशन उसके बदले अजम्पशन लेंगे, लाइबिलिटी का पेमेंट करेंगे, पेमेंट कॉस्ट ऑफ लिक्विडेशन बंद करने का खर्चा हो गया, रिडम्पशन करेंगे डिबेंचर, बी डिबेंचर एक तुम्हारी कंपनी में है उसको दो लाख प्रीमियम पे डिस्चार्ज कर देंगे और एक ए डिबेंचर है उसको चार लाख प्रीमियम पे डिस्चार्ज कर देंगे, बदले में उस डिबेंचर होल्डर को हम अपनी कंपनी के ही डिबेंचर देंगे। एंड अब पेमेंट की बारी आई, शेयर होल्डर अब तुम्हारा नंबर आ गया, तुम्हें दस रुपए पर शेयर पेमेंट कर दिया जाएगा। तो भैया कैश जो दिया जाएगा दस रुपए पर शेयर के हिसाब से, तो पहले पता कर लो कि कितने शेयर है। तो नीचे देखा हमने, हमें पता चला बीस हजार शेयर है, तो बीस हजार इंटू में दस, एक तो दो लाख रुपए तुम्हें मिल जाएगा शेयर होल्डर। आगे कहता है और हम आपको क्या देंगे, और हम इन एक्सचेंज दो फुल्ली शेयर, आपको दो शेयर और मिलेंगे हमारे कंपनी का जिसका फेस वैल्यू दस रुपए है, बट वो मार्केट में अभी पंद्रह रुपए का चल रहा है। यानी सर आपको इक्विटी शेयर कैपिटल मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं दस हजार तो हर शेयर के बदले दो मिलेगा और मार्केट वैल्यू पंद्रह है, लेकिन क्या हर शेयर के बदले दो है? तो सवाल आगे पढ़ेंगे तो कहता है नहीं, एवरी कितने, every share Y limited every four share, ये फोर गलत लिख दिया, ये फोर ये वाला नहीं है भाई साहब, यहाँ चार होगा ये वाला, नहीं ये तो every fifteen rupees per share for every, अच्छा एवरी शेयर ही है, हाँ ठीक है ठीक है, मैंने एवरी शेयर हर शेयर के बदले, अगर ये बोलता कि मैं दो शेयर के, आ, चार शेयर के बदले तुम्हें दो शेयर दूंगा, तो मैं किससे डिवाइड कर देता, यहाँ पे चार से कर देता ताकि एग्जैक्ट नंबर पता चल पाता। तो इसका मतलब यहाँ पे आ गया था हमारा चार पाँच छः लाख, और इस तरीके से ये बन गया था हमारा आठ लाख का।